Topic is acceleration of a body rolling down the inclined plane अगर आपको याद हो, हमने laws of motion में ऐसे questions किये थे क्या किया था? मैं आपसे ये पूछा करता था कि अगर आपके पास कोई inclined plane है और inclined plane का angle theta है, कोई friction नहीं है तो कितनी force body को नीचे लेके आएगी आप बोलते थे mg sinθ sinθ, कितनी acceleration body को नीचे लेके आएगी? जी, sinθ इस case में body क्या करती थी? सिरफ slide बस अब body क्या कर रही है? roll roll का मतलब है कि घूमती हुई नीचे आ रही है और जब कोई भी body घूमती हुई नीचे आएगी तो center of mass किस motion में होगा हमेशा? Translation center of mass linear motion या translation motion में होगा clear है यह तक? बाकी particle उसके बाउट गूमेंगे अब दूसरा point किसी भी body को अगर roll करने तो यह question में गिवन हो या ना गिवन हो friction तो चाहिए ही चाहिए बिना friction के body roll नी करेगी आप एक sphere को ऊपर ले जाओ क्लाइन प्लाइन के चोड़ दो और नीचे friction नहीं है वो slide करता हूँ नीचे आएगा roll करता हूँ नीचे नहीं आएगा roll तभी करेगा जब क्या present है? friction क्या यह point clear है तो friction जरूरी है और technically friction क्यों जरूरी है इसका mathematical answer मैं अभी आपको देता हूँ किसी भी body को rotate करने के लिए क्या चाहिए? torque torque चाहिए आप मुझे चीज का answer दो जब यह body roll करती हुए नीचे आएगी इसका axis of rotation क्या होगा यह axis है ठीक है ऐसे नीचे आ रही है तो axis यह रहा कौन-कौन सी forces यह पूर्स बॉड़ी पथ कर रही है एक इसका weight mg mg m g cos m g sin θ m g sin θ force बॉड़ी को नीचे लेके आ रही है clear है यहां तक M g sin θ force नीचे लेके आ रही है mg sin θ खुद आक्सिस पर अक्सिस पर अक्ट कर रही है तो क्या यह torque generate कर सकती है नहीं कर सकती क्यों? यह खुद axis पे काम कर रही है, तो कोई talk generate नि करेगी तो और कौन सी forces है? Normal reaction, और तो खुद axis पे काम कर रही है यह भी talk generate नि कर सकती तो न normal reaction talk generate करेगा, ना mg sin theta करेगा, ना mg cos theta करेगा, ना mg करेगा क्योंकि सारी forces कहां लग रही है on the axis, तो ये body को घुमा नहीं सकती, translate करवा सकती है, नीचे लेकर आ सकती है, तो क्या बचा? Friction, अब friction कैसे काम करेगी? ये रेखो, ये मानलो body है, incline plane मैं रखती, मानलो पर ले friction नहीं है, incline plane friction नहीं है, body कैसे आएगी, slide कर तो नीचे आएगी, मानते हूँ, body gisset ने की कोशिश करेगी, अगर मानलो friction नहीं है, तो body seed ही ऐसे आएगी, घुमेगी नहीं, पर मानलो friction है, मेरा हाथ friction है, ये रेखो, friction कैट करेगी, पीछे, अब अगर friction कैट करेगी, friction help कर रहे है, तो torque generate करने में, ये समझ में आ रहा है यहां तक, क्योंकि friction पीछे लग रही है, तो torque generate कर रहा है, अगर friction भी नहीं लगाता, फिर body घूमे कैसे, ये body को घूमने के लिए क्या चेही के torque और torque लगाने के लिए, तो friction ही torque लगा पा रहा है, बाकि तो torque 0 generate कर रहे है, तो point समझ में आ रहा है, किया friction की ज़रुरत है हमें, ठीक यहां तक, और friction torque आगे कैसे generate कर रहा है, ये समझ में आ रहा है, मेरा हाथ अगर friction है, और friction अगर पीछे act करती है, तो body कैसे घूमती है, आगे की तरफ रोल करती है, और body such में आगे ही रोल कर रही है, clear है यहां तक, ठीक, तो इस question में निकालना क्या है, मुझे निकालना है, जब ये body roll करती हुए नीचे आएगी, center of mass कैसे जाएगा, in translation motion, वो translate करेगा, वो नि घूमेगा, और मुझे किस की acceleration निकालनी है, center of mass की translation की acceleration निकालनी है, ये center of mass, क्या ये point clear है यहां तक, ये मुझे निकालना है, अब ये body क्या कर रही है नीचे आने में, roll, roll का मतलब दो motion का combination, पहला translation, दूसरा pure rotation, ये ठीकाया था, वो theory में ठीकाया था, अब मैं को लगा के दिखाता हूँ, इसका मतलब क्या होता है, तो एक काम करते हैं, पहली equation किस पे लगाते हैं, translation पे, दूसरी equation किस पे लगाते हैं, rotation पे, दोनों को combine कर देते हैं, rolling की problem solve, या उल्टा बोलो, अगर rolling की problem solve करनी है, तो rolling का अपना कोई formula नहीं है, except एक formula, v is equal to r omega, rolling में आपको question को break करना होता है, translation में अलग, और pure rotation में अलग, और फिर दो mathematical equations को combine करना होता है, तो rolling अपने solve हो जाती है, point समझ में आ रहा है, और क्योंकि, हम translation equation laws of motion से सीख्या हैं, कैसे, translation motion की equation हमेशा किस पे लगेगी, only be applied on center of mass, प्योंकि कौन translate कर रहा है, center of mass, प्योंकि center of mass translate कर रहा है, तो equation किस पे apply करेंगे, center of mass पे, और जब मैं बोलता हूं, center of mass पे equation apply करो, फिर shape matter, करती नहीं है, फिर shape का क्या करना, translation motion में, laws of motion में, shape matter नहीं करती, तो आप simple ये बोलो, ये body नीचे आ रही है, कौन सी force इसे नीचे लेके आ रही है, mg, sin theta, पीछे की तरफ कौन सी force है, friction, तो point समझ में आ रहे है, हमने laws of motion किया था, और laws of motion में, हम translation motion ही करते थे, और मैंने laws of motion की ही equation को use किया, point समझ में आ रहे, पर ये याद रहे, translation motion में, torque का कोई concept यूज नी करना, force का ही सहरा concept यूज करना है, और ये किस पे लगेगी, center of mass पे, और acceleration किसकी लगेगे, center of mass की, पहला step clear है, ये आदा question solve हुआ, ruling का, तो ये आदा question कौन करेगा, rotation, अब हम equation किसकी लगाएंगे, rotation की, जब मैं बात करोता हू rotation की, body के घूमने की, जब body घूमती है, तो इसमें क्या जनरेट होता है, torque, rotational motion किसमें काम करता है, torque में, translation motion किसमें काम करता है, force में, तो force का का काम अब किसमें करेंगे, torque में, तो फिर से body का diagram बनाया, body रोल करते हूँ नीचे आ रही है, body पे कौन-कौन सी forces act कर रही थी, mg, sin, theta और friction, ये axis है body का, moment inertia body का आये, mg, sin, theta कोई torque जनरेट नहीं करेगा, ये फैसला हो चुक है, कौन generate करेगा, friction, friction कितना torque generate करेगी, force, torque क्या होता है, force, into perpendicular distance from the axis, तो torque की value यहाँ पर क्या होगी, r times alpha, तो torque इसमें क्या होगा, r alpha, समझ में आ रहे हैं यहां तक, अब torque के हमने दो formulae क यह हुए है, पहला formulae torque का क्या था, rf वाला, और दूसरा formula क्या था, i alpha वाला, दोनों को equate कर दें, हमने last lecture में यह इसी कहा था, तो एक formulae rf, यह torque generate हुआ, और एक formulae i alpha, cross multiply करके क्या निकाल दिया, f निकाल दिया, यह equation किस concept से आई, rotation, यह equation किस concept से आई, translation, अगर मैं दोनों equation को मिला दूँ, तो किसकी problem हो गई, rolling की, तो एक काम करो, इस friction की value को यहां से उठा के यहां पुट कर दो, तो जब मैं ऊपर पुट करता हूँ, तो यह time आ गई, अब center of mass की जो acceleration है, यह center of mass है, जब आपने एक sphere को ऊपर छोड़ दिया था, center of mass अपनी speed बढ़ाएगा, to accelerate करेगा, और मुझे वही तो निकालना है, acceleration of center of mass, तो obviously घूमने की speed भी तो बढ़ेगी, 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 अगर कोई inclined plane से sphere को छोड़ दे, या किसी rolling body को छोड़ दे, तो अगर acceleration of center of mass की generate होगी, तो alpha भी तो साथ-साथ-साथ-साजनरेट होगा, और अभी अभी अ पुट करेंगे, a center of mass by r, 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 r square हो जाएगा, a center of mass, वाली terms एक तरफ, बाकी terms एक तरफ, cross multiply करके answer आगया, acceleration of center of mass, जो की g sin theta पे तो dependent ही है, साथ में body के moment of energy पे भी dependent है, और यहां तक नहीं है, यह एक और step है, किसी भी body के लिए, i का formula क्या लिख सकते है, variation की form में mk square, तो i कीजिगा, put कर तो mk square, m, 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 cancel, यह formula तो याद कर लो, acceleration of center of mass का, अगर पेपर में आएगा, प्रूव करना है, acceleration of center of mass, rolling body में, inclined plane पे क्या होती है, g sin theta, upon 1 plus k square by r square, तो rule क्या है, पहला rule, पहली equation, translation motion की, problem किसकी है, rolling की, rolling के question को break करना है, translation and rotation, translation, force का concept, rotation, torque का concept, दोनों की common value को जोड मिला दिया, एक की value दूसमें put कर दी, answer आगया, तो यह acceleration of क्या आगया, center of mass, आपके paper में आएगा, drive an expression for acceleration of center of mass for sphere, यह हो सकता है, किसी के paper में आजाए, drive an expression for acceleration of center of mass for disc, for ring, for cylinder, आपने जब यह paper में आएगा, यहां तक तो करना ही करना है, फिर special case लिख देना है, अगर question में लिखा हुआ है ring, तो ring का k square by r square क्या था, ring का moment on anisya क्या होता है, 1mr square, तो k square by r square क्या होगा, 1, तो यहां पर 1 put करेंगे, answer, अगर आते है disk, तो disk का formula क्या था, आएगा, हाफ mr square, तो k square by r square की जगा क्या हाएगा, हाफ, हाफ put कर देना, अगर आते है solid square, 2 by 5 mr square, तो k square by r square की जगा, 2 by 5, क्या मज़ेदार चीज़ था, कुछ नहीं करना, k square by r square change करते हो, answer change होते रहेंगे, अब समझ में आया फाइदा, रेडर देजारेशन में, k square by r square हमने, क्यों निकाला था, end में, इस form में answer निकालेंगे,